C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-9, Parimeya Sankhyaein, पृष्ठ 203। 9.9.2 Vyavakalan घटाना। सविता ने दो परिमेय संख्याओं पाँच बटा सात और तीन बटा आठ का अंतर इस विधि से प्राप्त किया। पाँच बटा सात घटा तीन बटा आठ बराबर चालीस घटा इक्कीस बटा छप्पन बराबर उन्नीस बटा छप्पन। फरीदा जानती थी कि दो पूर्णांकों ए और बी के लिए ए घटा बी बराबर ए जमा माइनस बी लिखा जा सकता है। उसने ऐसा परिमेय संख्याओं के लिए भी किया और ज्ञात किया कि पाँच बटा सात घटा तीन बटा आठ बराबर पाँच बटा सात जमा माइनस तीन बटा आठ बराबर उन्नीस बटा छप्पन है। दोनों ने एक ही यानी समान अंतर प्राप्त किया। दोनों विधियों से सात बटा आठ घटा पाँच बटा नौ, तीन बटा ग्यारह घटा आठ बटा सात ज्ञात करने का प्रयत्न कीजिए। क्या आपको समान उत्तर प्राप्त होते हैं? अतः हम कहते हैं कि दो परिमेय संख्याओं को घटाते यानी Vyavakalan करते समय घटाए जाने वाली संख्या के योज्य प्रतिलोम को अन्य परिमेय संख्या में जोड़ देना चाहिए। इस प्रकार एक दो बटा तीन घटा दो चार बटा पाँच बराबर पाँच बटा तीन घटा चौदह बटा पाँच बराबर पाँच बटा तीन जमा चौदह बटा पाँच का योज्य प्रतिलोम बराबर पाँच बटा तीन जमा माइनस चौदह बटा पाँच बराबर माइनस सत्रह बटा पंद्रह बराबर माइनस एक दो बटा पंद्रह है। दो बटा सात घटा कोष्ठकों में माइनस पाँच बटा छः क्या होगा? दो बटा सात घटा कोष्ठकों में माइनस पाँच बटा छः बराबर दो बटा सात जमा माइनस पाँच बटा छः का योज्य प्रतिलोम बराबर दो बटा सात जमा पाँच बटा छः बराबर सैंतालीस बटा बयालीस बराबर एक पाँच बटा बयालीस।
प्रयास कीजिए, ज्ञात कीजिए। एक, सात बटा नौ घटा दो बटा पाँच, दो दो एक बटा पाँच घटा माइनस एक बटा तीन, नौ दशमलव नौ दशमलव तीन, Gunan. आइए परिमेय संख्या माइनस तीन बटा पाँच को दो से गुणा करें, अर्थात हम माइनस तीन बटा पाँच गुणा दो ज्ञात करें। Sankhya Rekha पर इसका अर्थ होगा तीन बटा पाँच के बाईं ओर दो कदम चलना। यहाँ Sankhya Rekha में ये दर्शाया गया है। पृष्ठ 204। हम कहाँ पहुँचते हैं? हम माइनस छः बटा पाँच पर पहुँचते हैं। आइए हम इसको भिन्नों वाली विधि से ज्ञात करें। माइनस तीन बटा पाँच गुणा दो बराबर माइनस तीन गुणा दो बटा पाँच बराबर माइनस छः बटा पाँच। हम उसी परिमेय संख्या पर पहुँच जाते हैं। दोनों विधियों का प्रयोग करते हुए माइनस चार बटा सात गुणा तीन और माइनस छः बटा पाँच गुणा चार को ज्ञात कीजिए। आप क्या देखते हैं? अतः हम ज्ञात करते हैं कि एक परिमेय संख्या को एक धनात्मक पूर्णांक से गुणा करने पर हम अंश को उस पूर्णांक से गुणा कर देते हैं तथा Har को वही रखते हैं। आइए अब एक परिमेय संख्या को एक ऋणात्मक पूर्णांक से गुणा करें। माइनस दो बटा नौ गुणा माइनस पाँच बराबर माइनस दो गुणा माइनस पाँच बटा नौ बराबर दस बटा नौ। याद रखिए कि माइनस पाँच को माइनस पाँच बटा एक लिखा जा सकता है। अतः माइनस दो बटा नौ गुणा माइनस पाँच बटा एक बराबर दस बटा नौ बराबर माइनस दो गुणा माइनस पाँच बटा नौ गुणा एक है। इसी प्रकार तीन बटा ग्यारह गुणा माइनस दो बराबर तीन गुणा माइनस दो बटा ग्यारह गुणा एक बराबर माइनस छः बटा ग्यारह है। उपरोक्त प्रेक्षणों के आधार पर हम ज्ञात करते हैं कि माइनस तीन बटा आठ गुणा पाँच बटा सात बराबर माइनस तीन गुणा पाँच बटा आठ गुणा सात बराबर माइनस पंद्रह बटा छप्पन है। अतः जैसा कि हमने भिन्नों की स्थिति में किया था, हम दो परिमेय संख्याओं को निम्नलिखित विधि से गुणा करते हैं। चरण एक, दोनों परिमेय संख्याओं के अंशों का गुणा कीजिए। चरण दो, दोनों परिमेय संख्याओं के हरों का गुणा कीजिए। चरण तीन, गुणनफल को चरण एक में प्राप्त परिणाम बटा चरण दो में प्राप्त परिणाम के रूप में लिखिए। इस प्रकार माइनस तीन बटा पाँच गुणा दो बटा सात बराबर माइनस तीन गुणा दो बटा पाँच गुणा सात बराबर माइनस छः बटा पैंतीस है। साथ ही माइनस पाँच बटा आठ गुणा माइनस नौ बटा सात बराबर माइनस पाँच गुणा माइनस नौ बटा आठ गुणा सात बराबर पैंतालीस बटा छप्पन है। प्रयास कीजिए। निम्नलिखित गुणनफल क्या होंगे? एक, माइनस तीन बटा पाँच गुणा सात, दो, माइनस छः बटा पाँच गुणा माइनस दो। प्रयास कीजिए, ज्ञात कीजिए। एक, माइनस तीन बटा चार गुणा एक बटा सात, दो दो बटा तीन गुणा माइनस पाँच बटा नौ। नौ दशमलव नौ दशमलव चार। Vibhajan. भिन्नों के व्युत्क्रमों यानी रेसिप्रोकल्स के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। दो बटा सात का व्युत्क्रम क्या है? यह सात बटा दो है। हम इस अवधारणा को शून्येतर परिमेय संख्याओं के व्युत्क्रमों के लिए भी लागू करते हैं। इस प्रकार माइनस दो बटा सात का व्युत्क्रम सात बटा माइनस दो अर्थात माइनस सात बटा दो होगा तथा माइनस तीन बटा पाँच का व्युत्क्रम माइनस पाँच बटा तीन होगा। पृष्ठ दो सौ पाँच। परिमेय संख्या का उसके व्युत्क्रम से गुणनफल। किसी संख्या का उसके व्युत्क्रम से गुणनफल सदैव एक होता है। उदाहरणार्थ माइनस चार बटा नौ गुणा माइनस चार बटा नौ का व्युत्क्रम बराबर माइनस चार बटा नौ गुणा कोष्ठकों में माइनस नौ बटा चार बराबर एक है। इसी प्रकार माइनस छः बटा तेरह गुणा माइनस तेरह बटा छः बराबर एक है। कुछ और उदाहरण लेकर इस प्रेक्षण की पुष्टि कीजिए। प्रयास कीजिए। माइनस छः बटा ग्यारह माइनस आठ बटा पाँच के व्युत्क्रम क्या होंगे? सविता ने एक परिमेय संख्या चार बटा नौ को एक अन्य परिमेय संख्या माइनस पाँच बटा सात से इस प्रकार विभाजित किया, यानी भाग दिया। चार बटा नौ भाग माइनस पाँच बटा सात बराबर चार बटा नौ गुणा सात बटा माइनस पाँच बराबर माइनस अट्ठाईस बटा पैंतालीस।
उसने भिन्नों की तरह ही व्युत्क्रम की अवधारणा का प्रयोग किया। अर्पित ने पहले चार बटा नौ को पाँच बटा सात से भाग दिया और अट्ठाईस बटा पैंतालीस प्राप्त किया। अंत में उसने कहा कि चार बटा नौ भाग माइनस पाँच बटा सात बराबर माइनस अट्ठाईस बटा पैंतालीस है। उसने ऐसा किस प्रकार प्राप्त किया? उसने ऋणात्मक चिन्ह को छोड़ते हुए उन्हें भिन्नों की तरह विभाजित किया और बाद में प्राप्त परिणाम के साथ ऋणात्मक चिन्ह लगा दिया। दोनों ने एक ही मान माइनस अट्ठाईस बटा पैंतालीस प्राप्त किया। दो बटा तीन को माइनस पाँच बटा सात से दोनों विधियों द्वारा भाग देकर देखिए कि क्या आप एक ही यानी समान उत्तर प्राप्त करते हैं। उपरोक्त से यह प्रदर्शित होता है कि एक परिमेय संख्या को किसी अन्य परिमेय संख्या से भाग देने के लिए हम उस परिमेय संख्या को अन्य परिमेय संख्या के व्युत्क्रम से गुणा कर देते हैं। इस प्रकार छह बटा माइनस पाँच भाग माइनस दो बटा तीन बराबर छह बटा माइनस पाँच गुणा माइनस दो बटा तीन का व्युत्क्रम बराबर छह बटा माइनस पाँच गुणा तीन बटा माइनस दो बराबर अठारह बटा दस है। प्रयास कीजिए। ज्ञात कीजिए एक, दो बटा तीन गुणा माइनस सात बटा आठ, दो, माइनस छः बटा सात गुणा पाँच बटा सात। पृष्ठ दो सौ छः, प्रश्नावली नौ दशमलव दो। एक, योग ज्ञात कीजिए। एक, पाँच बटा चार जमा कोष्ठकों में माइनस ग्यारह बटा चार। दो, पाँच बटा तीन जमा तीन बटा पाँच। तीन, माइनस नौ बटा दस जमा बाईस बटा पंद्रह है। चार, माइनस तीन बटा माइनस ग्यारह जमा पाँच बटा नौ। पाँच, माइनस आठ बटा उन्नीस जमा माइनस दो बटा सत्तावन। छः, माइनस दो बटा तीन जमा शून्य। सात, माइनस दो एक बटा तीन जमा चार तीन बटा पाँच। दो, ज्ञात कीजिए। एक, सात बटा चौबीस घटा सत्रह बटा छत्तीस। दो, पाँच बटा तिरसठ घटा माइनस छः बटा इक्कीस। तीन, माइनस छः बटा तेरह घटा माइनस सात बटा पंद्रह। चार, माइनस तीन बटा आठ घटा सात बटा ग्यारह। पाँच, माइनस दो एक बटा नौ घटा छः।
तीन, गुणनफल ज्ञात कीजिए। एक, नौ बटा दो गुणा माइनस सात बटा चार। दो, तीन बटा दस गुणा माइनस नौ। तीन, माइनस छः बटा पाँच गुणा नौ बटा ग्यारह। चार, तीन बटा सात गुणा माइनस दो बटा पाँच। पाँच, तीन बटा ग्यारह गुणा दो बटा पाँच। छः, तीन बटा माइनस पाँच गुणा माइनस पाँच बटा तीन। चार, निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। एक, माइनस चार भाग दो बटा तीन। दो, माइनस तीन बटा पाँच भाग दो। तीन, माइनस चार बटा पाँच भाग माइनस तीन। चार, माइनस एक बटा आठ भाग तीन बटा चार। पाँच, माइनस दो बटा तेरह भाग एक बटा सात। छः, माइनस सात बटा बारह भाग माइनस दो बटा तेरह। सात, तीन बटा तेरह भाग माइनस चार बटा पैंसठ। पृष्ठ दो सौ सात। हमने क्या चर्चा की? एक, एक संख्या जिसे p बटा q के रूप में व्यक्त किया जा सके, जहां p और q पूर्णांक हैं तथा q शून्य के बराबर नहीं है, परिमेय संख्या कहलाती है। संख्याएं माइनस दो बटा सात, तीन बटा आठ, तीन इत्यादि परिमेय संख्याएं हैं। दो, सभी पूर्णांक और भिन्न परिमेय संख्याएं हैं। तीन, यदि किसी परिमेय संख्या के अंश और हर को एक ही शून्येतर पूर्णांक से गुणा किया जाए या भाग दिया जाए तो हमें एक परिमेय संख्या प्राप्त होती है, जो दी हुई परिमेय संख्या के समतुल्य परिमेय संख्या कही जाती है। उदाहरणार्थ माइनस तीन बटा सात बराबर माइनस तीन गुणा दो बटा सात गुणा दो बराबर माइनस छः बटा चौदह है। अतः हम कहते हैं कि माइनस छः बटा चौदह संख्या माइनस तीन बटा सात का एक समतुल्य रूप है। साथ ही ध्यान दीजिए कि माइनस छः बटा चौदह बराबर माइनस छः भाग दो बटा चौदह भाग दो बराबर माइनस तीन बटा सात है। चार, परिमेय संख्याओं को धनात्मक और ऋणात्मक परिमेय संख्याओं के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। जब अंश और हर दोनों ही या तो धनात्मक पूर्णांक हों या ऋणात्मक पूर्णांक हों तो वह परिमेय संख्या धनात्मक परिमेय संख्या कहलाती है। जब अंश या हर में से एक ऋणात्मक पूर्णांक हो तो वह परिमेय संख्या एक ऋणात्मक परिमेय संख्या कहलाती है। उदाहरणार्थ तीन बटा आठ एक धनात्मक परिमेय संख्या है तथा माइनस आठ बटा नौ एक ऋणात्मक परिमेय संख्या है।
पाँच, संख्या शून्य न तो एक Dhanatmak परिमेय संख्या है और न ही ऋणात्मक परिमेय संख्या है। छह, एक परिमेय संख्या को अपने Manak roop में तब माना जाता है जब उसका हर धनात्मक पूर्णांक हो तथा अंश और हर में एक के अतिरिक्त कोई सार्वगुणनखंड न हो। संख्याएं माइनस एक बटा तीन, दो बटा सात इत्यादि Manak roop में हैं। सात, दो परिमेय संख्याओं के बीच असीमित परिमेय संख्याएं होती हैं। आठ, समान हर वाली दो परिमेय संख्याओं का योग ज्ञात करने के लिए उनके अंशों को जोड़ा जा सकता है तथा हर वही रखकर योग ज्ञात किया जा सकता है। भिन्न भिन्न हरों वाली दो परिमेय संख्याओं को जोड़ने के लिए पहले दोनों हरों का ल स ज्ञात किया जाता है और फिर दोनों परिमेय संख्याओं को ल स के बराबर समान हर वाली दो Samtulya Parimeya संख्याओं में बदलकर जोड़ लिया जाता है। उदाहरणार्थ, माइनस दो बटा तीन जमा तीन बटा आठ बराबर माइनस सोलह बटा चौबीस जमा नौ बटा चौबीस बराबर माइनस सोलह जमा नौ बटा चौबीस बराबर माइनस सात बटा चौबीस है। यहाँ तीन और आठ का ल स चौबीस है। पृष्ठ दो सौ आठ। नौ, दो परिमेय संख्याओं का Vyavakalan करने के लिए हम घटाई जाने वाली परिमेय संख्या के योज्य प्रतिलोम को अन्य परिमेय संख्या में जोड़ते हैं। इस प्रकार सात बटा आठ घटा दो बटा तीन बराबर सात बटा आठ जमा दो बटा तीन का योज्य प्रतिलोम बराबर सात बटा आठ जमा माइनस दो बटा तीन बराबर इक्कीस जमा माइनस सोलह बटा चौबीस बराबर पाँच बटा चौबीस है। दस, दो परिमेय संख्याओं का गुणा करने के लिए हम इन संख्याओं के अंशों तथा हरों को अलग-अलग गुणा करते हैं और फिर गुणनफल को अंशों का गुणनफल बटा हरों का गुणनफल के रूप में लिखते हैं। ग्यारह, एक परिमेय संख्या को एक अन्य शून्येतर परिमेय संख्या से भाग देने के लिए हम पहली परिमेय संख्या को अन्य परिमेय संख्या के व्युत्क्रम से गुणा करते हैं। इस प्रकार माइनस सात बटा दो भाग चार बटा तीन बराबर माइनस सात बटा दो गुणा चार बटा तीन का व्युत्क्रम बराबर माइनस सात बटा दो गुणा तीन बटा चार बराबर माइनस इक्कीस बटा आठ है।
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।